जो वर्तमान में हत्या होने के बाद जो प्रशासनिक कार्रवाई हो रही है, चाहे हुआ है, वो बहुत बढ़िया हुआ है।
सहमत। हम्म।
लेकिन हत्या होने के पहले प्रशासन और शासन ने आंख और कान मूंद लिया था, ठीक है।
हम्म।
हत्या होने के बाद सारी चीज़ें ठीक है। तहसील में देवरिया में बहुत शिकायतें हैं।
कोई कार्रवाई नहीं हुई तो।
अरे कार्रवाई हुआ तो क्यों होता, आपके सामने है, कार्रवाई हुआ होता तो क्यों ऐसी घटना घटी होती।
आपसे बातचीत हुई हो, कभी बताया गया हो कि ये ज़मीन जो है, जैसे उन उस तरफ का ये कहना है कि हमने पैसा देकर ये ज़मीन ली थी, उसके बाद भी लिखाई हुई ज़मीन को जो है वो अपना बताकर जो है इस तरीके का दबाव बना रहे थे।
अच्छा मैडम, वो पैसा दे करके अगर ज़मीन दिए हैं, पैसा उन, उन्होंने दिया है, आप पैसा लेकर के इन्होंने ज़मीन लिखवाया है तो क्यों अपने घर रखे हैं, क्यों अपना गोबर सानी पानी करवा रहे हैं? वो, वो ज़मीन का मूल्य पाया होता तो अपना घर बनवाता, मकान बनवाता, शादी करता, खेती करता, मकान करता, कुछ न कुछ उस मूल्य पाता तो कुछ करता। वो मूल्य मिला ही नहीं। अब मूल्य मिला होता तो उसका डिपॉजिट को जांच किया जाए, किस अकाउंट में पैसा ट्रांसफर हुआ, वो पैसा हुआ क्या, वो पैसा किसके द्वारा निकला है। पैसा जब उन्हीं के वहाँ 2014 से लेकर आज तक उन्हीं के घर रह रहा है तो पैसा क्या कहाँ लेके जाएगा भाई? पैसा लिया भी तो पैसा लेके कहाँ जाएगा? अगर पैसा दिखा दर्शा भी दिए होंगे तो अपने ही यूज में तो पैसा ले रहे होंगे, जब गोबर सानी पानी उससे करवा रहे हैं तो पैसा जाएगा कहाँ मैडम? सवाल तो यह है। आप पैसा अकाउंट में है तो उसका अकाउंट जांच किया जाए कि पैसा उसके खाते में है कि नहीं। आ, अकाउंट की बातें छोड़ दीजिए, पहले उसको ढूंढिए कि वो है कहाँ। सा, साधु ज्ञान ज्ञान प्रकाश दुबे कहाँ है, पहले इसको पता किया जाए। ज्ञान प्रकाश दुबे दो दो हज़ार चौदह से कहाँ रह रहा है, इसको पता किया जाए।
उनके भाई है ना,
जो जमीन लिखा है,
उनके अपने भाई है ना,
हाँ सगे भाई हैं
तो वो नहीं पता चल पाया अभी, आज आज भी नहीं पता चल पाया कि वो ज्ञान प्रकाश कहाँ है।
क्या? अरे मैडम, मरे लोग हैं, उनका दाह संस्कार किया जाए कि उसके पीछे हम ढूंढेंगे कि प्रशासन ढूंढेगी? हम ढूंढने जाएंगे, हमको क्या?
नहीं, मैं पूछ रही हूँ आपसे कि
नहीं सर, मैडम नहीं, कुछ नहीं पता है। हम भी तो आप ही से पूछ रहे हैं, आप लोगों से पूछ, जितने लोग हैं सबसे पूछ जानना चाहते हैं कि वो है साधु दुबे है कहाँ, ज्ञान प्रकाश दुबे आखिर में है कहाँ। जमीन लिखने लिखने के बाद जब से 2014 से जमीन लिखा उन्हीं के घर में रह रहा है, तो वह पैसा हुआ क्या, पैसा उसने किया क्या, उस पैसे का किसने इस्तेमाल किया? वो तो अपना बैंक अकाउंट बता देगा, इस टाइम पर जो दर्ज है वो बता देगा कि वो कितने पैसे में बैनामा किया है, क्या किया है, क्या नहीं किया है।
तो 2014 से ये विवाद चल रहा था, आप लोगों को जानकारी थी?
हाँ
आप लोगों को कभी, आप लोग जब आए यहाँ पे तो बैठकर अपनी समस्या
मैडम, जानकारी नहीं होती तो हम आपको बताते कैसे? जानकारी है
तो क्या बताते थे वो कि मान लीजिए उन्होंने अपना हिस्सा लिखा होगा।
2014 के बाद से जब वो वो उन्हीं के यहाँ रह रहा है तो कैसे उससे बात होगी?
हम्म।
इनसे बात हुई है सत्य प्रकाश दुबे से जिनकी हत्या हुई है, लेकिन उससे कैसे बात होगी जब वो, वो मिला ही नहीं कभी तभी से।
हम्म।
तो जब मिलता तब तो बात होती।
हम्म। तो इनकी ज़मीन तो रही अभी, मतलब रही होगी।
इनकी ज़मीन तो है, सत्यप्रकाश दुबे की तो ज़मीन है ही है, ज्ञान प्रकाश दुबे की ज़मीन का ही विवाद है।
हम्म, विवाद उन्हीं उसी जमीन कितने, कितनी ज़मीन है?
ज़मीन मैडम वह लिखा है, क्या लिखा लिखा हो तो सारी ज़मीन एक साथ लिखा होता तो फिर उसके वहाँ रहता नहीं। वह धोखे जी से ज़मीन लिखवाई गई है, ज़बरदस्ती लिखवाई गई है, उसका ब्रेन वॉश करके लिखवाया गया, उन्हीं के वहाँ रह रहा है। कैसे वो ज़मीन बेच देगा भाई? आ ज़मीन कोई बेचेगा, दस कट्ठा पाँच कट्ठा एक बीघा दो बीघा बेचेगा कि दस बीघा ज़मीन के बार बेच देगा? आ दस बीघा बेचेगा तो पैसवा क्या करेगा?
कुछ अनबन थी क्या भाइयों में ज़मीन को लेके पहले?
हाँ? आ किसके घर में अनबन नहीं है मैडम? सबके घर में अनबन है। इसका अनबन का मतलब यह नहीं है कि किसी ज़मीन दूसरे को दे दिया जाए, भूत ही से अपना शरीर वो कर, कर लिया जाए, कोई इसका मतलब है तो हुआ नहीं। ज़मीन थोड़ी बहुत अनबन तो सबके परिवार में है, मेरे भी परिवार में है, आपके सबके में है अनबन है। अनबन तो पति पत्नी में है, परिवार की तो बातें छोड़ दीजिए।
तो जब यहाँ पे परिवार रहता था तो अपने भाई को यहाँ क्यों नहीं रखते थे लोग?
हैं?
मतलब उनके छोटे भाई यहाँ क्यों नहीं?
अरे भाई मान लीजिए जब वो आएगा तभी तो ये रखेंगे, जब आया ही नहीं तो रखेंगे का, किसको रखें? उसकी मूर्ति की पूजा करें कि मूर्ति रखें? बताइए, मरा भी नहीं है उसकी मूर्ति रख के पूजा करें। भाई आएगा तभी तो उसको, मान लीजिए आप हमारे वहाँ जाएंगे तभी तो हम चाय पिलाएंगे, आप हमारे वहाँ जाएंगे नहीं तो कैसे चाय पिलाएंगे?
नहीं, वो
मेहमान हमारे घर आएगा तभी तो उसका सेवा करेंगे।
उनके अपने भाई थे, रहते इसी घर में होंगे।
हाँ। हाँ।
तो जब उन्होंने ज़मीन लिखा होगा 2014 में, आप बता रहे हैं 2014 से जो उनके भाई हैं वो प्रेम यादव के यहाँ रहने लगे, तो उस ज़मीन जो 2014 में जब उन्होंने लिखा था तो कोई कंट्रोवर्सी, कोई बवाल कुछ ऐसा हुआ हो कि बड़े भाई ने छोटे भाई को निकाला हो घर से, तो वो जाके वहाँ पे शरण लिए हो, ऐसा नहीं हुआ?
हम्म। हम्म। ऐसा कुछ नहीं है। उन्होंने अच्छा ही बताइए, जमीन उसकी है, निकाल कैसे कोई देगा? जब एक बटे दो का मालिक है तो दूसरा भाई निकाल कैसे देगा? आ निकाल देगा तो थाने पे जाने चाहिए, चौकी पर जाना चाहिए कि प्रेम यादव के घर जाना चाहिए? आप बताइए मैडम, अगर उनका भाई उनको निकाल दिया तो उनको चौकी थाना पर जाना चाहिए कि प्रेम यादव के घर जाना चाहिए? प्रेम यादव तहसीलदार हैं कि इंस्पेक्टर हैं कि चौकी इंचार्ज हैं, क्या है वो? जिला पंचायत सदस्य रहे हैं, प्रधान रहे हैं, भू माफिया रहे हैं, इसलिए उनके घर गया। वो दबंगई से लिखवा लिया, उनको किडनैप करके रखा जा रहा है, रखे हैं, यही है और क्या हुआ है।
अच्छा, जो छोटा बच्चा भी हॉस्पिटल में, उसकी हालत कैसी है अभी?
उसकी हालत भाई मैं नहीं बता सकता, उसका प्रशासन बता सकता है। इसलिए कि मान लीजिए कल पता चला तो पोस्टमार्टम हाउस पहुँचे, उसके बाद दाह संस्कार में हम लोग लगे रहे, उसके बाद मेरे वहाँ भी जो जानने वाले थे आने लगे, उनका सेवा में रह गए, उसके बाद हम यहाँ आए तो आप लोगों से मुलाकात हो गई, तो कैसे उसको जाने। अब कोई बताने वाला भी परिवार में नहीं बचा है तो कौन बताएगा? आप ही ना बताएंगे। जो आपके मीडिया कर्मी हैं या कोई जो सुरक्षा कर्मी, यही लोग बताएंगे कि क्या हो रहा है। हमको जो कहेंगे भाई कर देंगे, हमको वहाँ भेजेंगे वहाँ चले जाएंगे, यहाँ कहेंगे यहाँ रह जाएंगे।
अभी जो कार्रवाई हो रही,
हमारे साल देखिए मेरे साले हैं तो जो भी करना होगा हम करेंगे, लेकिन जो आदेशानुसार होगा वैसे तो हम करेंगे नहीं।
अच्छा, अभी जो प्रशासनिक कार्रवाई हुई है उससे आप लोग कितना सहमत?
हाँ। जो वर्तमान में हत्या होने के बाद जो प्रशासनिक कार्रवाई हो रही है, चाहे हुआ है, वो बहुत बढ़िया हुआ है, लेकिन हत्या होने के पहले प्रशासन और शासन ने आंख और कान मूंद लिया था, ठीक है।
हम्म। हम्म।
हत्या होने के बाद सारी चीज़ें ठीक है, लेकिन बिगड़ जाकर जब चिड़िया खेत चुन गई उसके बाद क्या होगा?
अरे हत्या होने के एक घंटे के बाद तो पुलिस भी यहाँ आई है तत्काल तो पुलिस नहीं आई है।
हाँ हाँ, अरे खैर पुलिस को सूचना मिलेगी या कोई बताएगा तभी तो पुलिस आएगी।
अरे जब आजकल नेटवर्क जमाना बा तो महाराज कहाँ नहीं पहुँच जाए।
अभी आप लोग आप लोगों की तरफ से क्या मांग है?
हमारी मांग है उनकी जमीन को वापस दिलाया जाए।
हम्म।
भूमाफिया जितने अवैध कब्जा किया है सारे बुलडोजर से धावा देना चाहिए, उसको कड़ी से कड़ी सजा मिलनी चाहिए, पीड़ित को सुरक्षा मिलनी चाहिए, पीड़ित को मकान बनवाना देनी चाहिए, पीड़ित को आर्थिक सहायता देनी चाहिए, पीड़ित को नौकरी मिलनी चाहिए, तभी तो आखिर में वो भी रहेगा बसेगा। पीड़ित को यही चाहिए, और क्या चाहिए पीड़ित को?
एक बच, दो बच्चे बचे हैं।
हाँ, दो बच्चे बचे हैं तो पीड़ित को सुरक्षा चाहिए, आप पीड़ित को मकान चाहिए, उसकी ज़मीन वापस मिलनी चाहिए, उसको नौकरी मिलनी चाहिए जिस लायक है।
अच्छा, आपको जानकारी है एफआईआर में क्या कुछ लिखा हुआ है?
मैडम कैसे बसाते, कौन एफआईआर कराएगा?
नहीं जानकारी।
एफआईआर कौन कराएगा जिसके घर में कोई चूल्हा जलाने वाला नहीं, दीपक जल,
हो गई ताऊ एफआईआर हो गई है।
हाँ नहीं हुआ होगा लेकिन कौन?
एफआईआर हुई है। जानकारी कर लो।
हाँ एफ I नहीं मेरे को नहीं है,
इनको जानकारी नहीं है क्या हुआ है एफआईआर में क्या लिखा है इनको नहीं किसी को नहीं हम लोग को जानकारी नहीं
आपको है जानकारी किसका? आप लोगों को जानकारी नहीं।
एफ I R हुआ होगा बिना वैसे थोड़े आप लोग आए हैं
एफआईआर मतलब में क्या लिखा है कौन मुलजिम ये सब नहीं पता है।
सर, आप लोग वैसे थोड़े यहाँ जानकारी हुआ हुआ है तभी तो आए हैं।
देखिए, पूरी पूरी बात का अगर आप सार निकालें तो आखिर में इन्होंने एक जो बात कही वो ये कि अब पछताए क्या हो जब चिड़िया चुग गई खेत। जब परिवार में कोई दावेदार उस तरीके का बचा नहीं, जब परिवार में ये लहलाती फसल को काट कर अपना कहने वाला कोई बचा नहीं, एक बच्चा बचा भी है तो उसकी हालत खुद कितनी गम, मतलब कितनी गंभीर, कितनी मार्मिक रही होगी। एक छोटा सा जो बच्चा होगा जिसकी उम्र 18 19 जो भी साल है, मतलब बहुत ज़्यादा वयस्क नहीं है वो बच्चा। जब अगले दिन शाम को एक तारीख को जब इस घर से वो लड़का निकला था तब उसे इस बात का इल्म भी नहीं था कि जब मैं दो तारीख को वापस अपने हाथ में एक गिफ्ट और बर्थडे का सामान लेकर लौटूंगा तो मेरा परिवार, मेरे, मेरा अपना भाई यहाँ नहीं होगा। नमस्ते, मैं पल्लवी हूँ, आप भारत एक नई सोच देख रहे हैं।